बाड़मेर में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो उदयपुर की स्पेशल टीम ने कार्रवाई करते हुए पचपदरा थाना अधिकारी देवेंद्र सिंह कविया को पचास हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। आपको बता दें, भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम के अनुसार परिवादी गफूर खान ने एसीबी कार्यालय उदयपुर में स्पेशल यूनिट को शिकायत दी थी। उसके खिलाफ अपहरण का मुकदमा पचपदरा थाने में दर्ज था, जिसमें उसकी गाड़ी भी जब्त की गई थी, जिसे वो जमानत पर छूटने के बाद कार को छुड़वाने के लिए पचपदरा थाने गया, जहां थाना अधिकारी देवेंद्र कविया ने गाड़ी छोड़ने की एवज में एक लाख रुपए की रिश्वत मांगी। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक उदयपुर सुरेंद्र सिंह के नेतृत्व में शिकायत का सत्यापन करवाया गया, जिसके बाद पचपदरा थाना अधिकारी देवेंद्र कविया बीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ यहां पर गिरफ्तार हुए हैं। आपको बता दें, ये A1 A1 TV exclusive है, जहां पर अधिकारी को पचास हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे एवन संवाददाता पप्पू हमसे जुड़ चुके हैं। पप्पू, क्या कुछ अपडेट है अभी तक की?
बता दूं कि बाड़मेर में खाकी को शर्मसार करने वाली घटना है, जहां पर जो पचपदरा थानाधिकारी देवेंद्र सिंह कविया थे वो एक परिवादी से एक लाख रुपए की रिश्वत मांगते हैं।
जी।
जब परिवादी ने एसीबी में शिकायत की तो एसीबी ने पूरे मामले का सत्यापन करवाया, करवाया।
जी।
उसके बाद में टीम ने आज पचपदरा थानाधिकारी के आवास पर दबिश देकर के रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों थानाधिकारी को गिरफ्तार किया।
जी।
उसके बाद में अभी कार्रवाई जारी है। जी पूजा।
जी पप्पू, कहीं ना कहीं ये प्रशासन पर प्रश्न चिन्ह लगाने वाला वाकया सामने आया है, तो इस पर प्रशासन का क्या कुछ रवैया है, उनका क्या कुछ कहना है?
हाँ देखिए, इस पूरे मामले में जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर गगनदीप सिंगला है, वो पूरे मामले पर नजर बनाए हुए हैं और एसीबी के जो अधिकारी है उन, उनसे जानकारी ले रहे हैं कि आखिर ये थानाधिकारी अभी करीब दो महीने पहले यहाँ लगाया गया था, उसके बाद में इसके रिजल्ट जो परिणाम था कार्रवाई को लेकर वो बहुत शानदार था, लेकिन इस कैसे रिश्वत की राशि थी वो ले रहे थे और परिवादी कौन था, किस मामले में ले रहे, इसकी पूरी जानकारी जुटा रहे।
जी। जी बहुत बहुत धन्यवाद पप्पू खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे एवन संवाददाता, जिन्होंने बताया कि किस तरह से एसीबी ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए यहां पर एक अधिकारी को रंगे हाथों रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। आपको बता दें, खाकी को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है, जिसमें पचास हजार की रिश्वत लेते अधिकारी को गिरफ्तार किया गया है।